Hello students, welcome back to Organise Knowledge channel. और बच्चों, जैसा कि आज सुबह से ही बड़ा बेसब्री से टेंथ क्लास के बच्चे अपने रिजल्ट का वेट कर रहे थे और बहुत सारे जो सूत्र हैं, मीडिया रिपोर्ट्स हैं, उन सब के अनुसार class 10th बोर्ड परीक्षा का जो परिणाम है वो आज यानी 4 जुलाई 2022 को अनाउंस होना था। लेकिन इससे पहले की वीडियो में मैंने आपको बताया था कि इस बारे में कोई भी ऑफिशियल अपडेट अभी तक नहीं आया है, यानी अगर हम माने तो cbse की ओर से ऐसी कोई इन्फॉर्मेशन जो है वो कहीं पर भी स्टूडेंट्स के लिए नहीं दी गई थी कि आज जो है रिजल्ट वो 100% डिक्लेयर किया जाएगा। पॉसिबिलिटीज़ होती है, पॉसिबिलिटीज़ ये थी कि 11 ए एम यानी सुबह 11 जो है 11 बजे तक इस बारे में अगर आज रिजल्ट आना है तो cbse की ओर से कोई ना कोई अपडेट ज़रूर आएगी, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। बहुत सारे न्यूज़ चैनल्स जो है वो लाइव भी दिखा रहे थे कि रिजल्ट आएगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं था। और आने को तो जो cbse है वो कुछ टाइम पहले ही डिक्लेयर कर सकते हैं कि रिज़ल्ट आने वाला है, लेकिन ऐसी जो उम्मीद है वो अब कम ही है। हो सकता है कि एक न्यू डेट जो है वो दी गई है और फिर से एक नई डेट जो है वो टेंटेटिव डेट वो फिर से अनाउंस हो रही है। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार जो है एक नई डेट वो दी जा रही है रिज़ल्ट के आने की। और ये भी हमने कहा था कि जो रिज़ल्ट है वो ट्वेल्थ का रिज़ल्ट जो है वो पहले आने के चांसेस है, यानी टेंथ का रिज़ल्ट ऑन होल्ड रखा जा सकता है। क्योंकि अगर हम देखें पहले के जितने भी प्रीवियस ईयर के रिजल्ट्स को देखें तो पहले जो है वो ट्वेल्थ क्लास का रिज़ल्ट अनाउंस किया जाता है, उसके बाद ही टेंथ क्लास का रिज़ल्ट अनाउंस किया जाता है। और इसी चीज़ को देखते हुए अब ये जो बात है ये निकल के आ रही है कि cbse जो है अपना जो ये ट्रेडिशन है कि ट्वेल्थ क्लास का रिज़ल्ट पहले आएगा, उसको क्लास ट्वेल्थ का रिज़ल्ट जो है वो class 10 से पहले आएगा, इसी को फॉलो करते हुए जो है क्लास ट्वेल्थ का रिज़ल्ट पहले निकाल सकते हैं, class 10th को जो है ऑन होल्ड रखा जा सकता है। और क्लास ट्वेल्थ का रिज़ल्ट पहले आने का एक रीज़न भी है क्योंकि अंडर ग्रेजुएट के जो एडमिशन प्रोसेस है वो स्टार्ट हो चुका है एंड जो बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ हैं, कॉलेज कॉलेजेस हैं, उनमें एडमिशन प्रोसेस जो है वो स्टार्ट हो चुका है। बेशक जो cbse है या सीआईएसई बोर्ड है उसका रिज़ल्ट अभी तक नहीं आया है, बट जो एडमिशन प्रोसेस है अंडर ग्रेजुएट वो जो है स्टार्ट हो चुका है। और अगर हम प्रीवियस ईयर की बात करें तो cbse ने अपना जो ट्वेल्थ का रिज़ल्ट है वो हमेशा वो पहले डिक्लेयर किया है। जैसे 2021 की अगर हम बात करें तो थर्टीएथ जुलाई को क्लास ट्वेल्थ का रिज़ल्ट डिक्लेयर हुआ था, जबकि टेंथ का जो रिज़ल्ट है वो थर्ड अगस्त को हुआ था। 2020 की बात करें तो ट्वेल्थ क्लास का रिज़ल्ट जो है वो 13 जुलाई को आया था और 15 जुलाई को टेंथ क्लास का रिज़ल्ट जो है वो डिक्लेयर किया गया था। सो, इसी ट्रेडिशन को देखते हुए हम ये कह सकते हैं कि क्लास ट्वेल्थ का रिजल्ट जो है cbse वो पहले डिक्लेयर कर सकती है और class 10th का रिजल्ट वो ऑन होल्ड रखा जा सकता है।
और एक न्यू जो यहाँ पे अपडेट है, आप इंफॉर्मेशन कह लो, ठीक है, उसके बेस पे हम यहाँ पे दिया गया है कि जो एक नई डेट यहाँ पे दी गई है कि class 10th का result जो है वो थर्टीन्थ ऑफ जुलाई को अनाउंस किया जा सकता है। यानी अब देखिए, कहाँ तो 4 जुलाई की डेट आ रही थी कि 4 जुलाई को अनाउंस किया जाएगा, और अब जो है सीधा जो result है वो थर्टीन जुलाई को कहा जा रहा है कि 10th class का result वो थर्टीन जुलाई को और ट्वेल्थ क्ला-, क्लास का result जो है वो फिफ्टींथ ऑफ जुलाई को अनाउंस किया जा सकता है। बट इसमें भी जो इम्पोर्टेंट यहाँ पे क्या है कि there is no official confirmation, अभी तक इस बारे में कोई ऑफिशियल कंफर्मेशन नहीं है। सभी जो मीडिया आप कह सकते हो मीडिया रिपोर्ट्स हैं, न्यूज़ चैनल्स हैं, वो सभी एक अपनी जो एक टेंटेटिव डेट होती है वो जो है यहाँ पर बता रहे हैं कि जो सूत्र हैं उनके, उनसे उनको पता चला है कि थर्टीन्थ और फिफ्टींथ डेट को result आ सकता है, यानी 4 के आसपास भी result जो है वो आपका नहीं बताया जा रहा है। सो, मैं आपको यही कहूँगी बच्चों, जब तक कोई ऑफिशियल कंफर्मेशन नहीं होती है आप जो है इस तरह, अ, ना ही उम्मीद लगाएं तो ज़्यादा जो है अच्छा रहेगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा पैनिक बच्चे हो जाते हैं। तो जब तक कोई ऑफिशियल कंफर्मेशन नहीं आती है तब तक आप ये मत मानिए कि आज result आएगा। कोई ऑफिशियल अपडेट आएगी, कोई ऑफिशियल ट्वीट होता है, तभी हम ये मान के चलते हैं कि हाँ आज जो है result, आज या कल जो भी है result डिक्लेयर होने वाला है। सो, ये थी आज की अपडेट। अगर इस तरह की कोई भी अपडेट होगी तो आपके साथ ज़रूर शेयर कर दी जाएगी। एंड, uh, सपोर्ट कीजिए and thanks for watching. Have a nice day.